दोस्तो अगर आप अपने पुराने से पुराने डिलीट हुए डेटा को रेकवर करना चाहते हैं तो आप इसके लिए रेकवर इट सॉफ्ट्वियर को यूज करके डेटा को रेकवर कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देएगे लिंक पर क्लिक करें इस नए अपडेट का जो कि C.04 है तो चलिए अब फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि दोस्तो अभी आप देखें यह रियल्मी 3 प्रो है और मैंने अपने रियल्मी 3 प्रो के अंदर जो नए अपडेट आया था जो कि C.04 था उसे इंस्टॉल कर लिया और दोस्तो अगर रियल्मी 3 प्रो के बैटरी बैकप के बारे में कि हमें रियल्मी 3 प्रो के अंदर बैटरी बैकप कैसा मिल रहा है इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद तो दोस्तो अगर Realme 3 Pro के battery backup की बात की जाए तो Realme 3 Pro का battery backup इस update को install करने के बाद मुझे 6-7 गंट्रे का मिल रहा है जैसा कि आप skin shot में देख भी रहे हैं और दोस्तो अब बात करते हैं battery charging time के बारे में दोस्तो इस update को install करने के बाद हमारा Realme 3 Pro कितनी देर में चार्ज होता है चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं तो दोस्तो जैसा कि अभी आप देखें में एक skin shot लिया था जब मेरे phone की battery 1% थी और उस वक्त टाइम हो रहा था 10 वज के 30 मिनट अभी जैसा कि आप देखें यहां साड़े 10 वज रहें और दोस्तो जब मैंने अपने phone को charging पर लगा के रखा तो लगवक्त 11 वच के 10 मिनट हो चुके थे और हमारे phone की जो battery थी वो 1% से 62% हो चुकी थी तो दोस्तो यहां battery charging जो speed थी वो starting की वो मुझे काफी बहतर नजर आई Realme 3 Pro के अंदर जब मैंने इस update को install किया और उसके बाद दोस्तो अगर full charge की बात करें तो अभी जैसा कि देखें आप यहां हमारे phone की battery 100% चार्ज हो चुकी है और अभी जो time हो रहा है वो बारे बज रहे हैं तो दोस्तो इस हिसाफ से अगर देखा जाए तो हमारे Realme 3 Pro को 0% से 100% तक चार्ज होने में लगवग 10 गंटा लगा तो दोस्तो यह था Realme 3 Pro का battery charging time और दोस्तो अब finally बात करते हैं Realme 3 Pro के performance के बारे में तो दोस्तो अगर इस update को अगर आप अपने phone के अंदर install करते हैं तो आपके Realme 3 Pro की जो performance है वो काफी बहतर हो जाएगी पहले से यह update वाकिए work करता है इस update को install करने के बाद मेरे phone की जो performance है वो काफी बहतर हुई है पहले से लेकिन इतनी जादा बहतर नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी जितनी की हमें coloris 6 पे मिलती थी अब बात करते हैं इसके lag issue के बारे में कि Realme 3 Pro के अंदर हमें lag issue देखने को अब मिलता है या नहीं मिलता है तो जोस्तो इस update को install करने के बाद हमें Realme 3 Pro के अंदर अभी थोड़ा थोड़ा सा lag issue देखने को मिलता है हाला कि पहले के मुकाबले अब बहुत ज़दा improvement देखने को मिलता है पहले तो हमारा phone जो है कहीं भी अटक जाता था बट अभी इस update को install करने के बाद Realme 3 Pro के अंदर जो lag issue हुआ है वो काफी हद तक कम हो चुका है अभी थोड़ा सा बाकी रह गया है तो हो सकता है next update में इसको भी solve कर दिया जाए और दोसो अब finally बात करते हैं third party application के बारे में जैसा कि company ने हमें बताया था और हमने खुद भी face किया था कि जब हम Realme 3 Pro के अंदर किसी भी third party application को use करते थे तो जो हमारी third party application वगरा थी वो lag होती थी और freeze हो जाती थी तो दोसो इस update को install करने के बाद हमारे phone के अंदर अब ये वाली problem completely solve हो चुकी है यहां अब मुझे third party application को use करने में Realme 3 Pro के अंदर किसी तरह का कोई भी issue देखने को नहीं मिल रहा अब दोस्तो Realme 3 Pro के अंदर मैं आपको एक ऐसे issue के बारे में बताऊंगा हो सकता है जिस पर आपका ध्यान न गया हो तो दोस्तो वो है camera से related अब जैसा कि दोस्तो आप देखें मैंने Realme 3 Pro के camera को open कर दिया है अगर आपने भी इस problem को face किया है तो आप मुझे comment करके जरूर बताईए लेकिन दोस्तो इस problem को मैंने face किया था जो कि इस update को install करने के बाद solve हो चुकी है चली दोस्तो अब बात करते हैं gaming audio के बारे में अब बात करते हैं screen shot and photo के बारे में दोस्तो कभी-कभी क्या होता था कि जब हम Realme 3 Pro के अंदर screen shot capture करते थे या किसी photo को click करते थे तो वह gallery के अंदर update नहीं होता था कहने का मतलब वो gallery के अंदर show नहीं होता था बड़ दोस्तों यहां अगर आप realme 3 pro के अंदर किसी भी skin shot को capture करते हैं तो वो आपकी gallery के अंदर directly show हो जाएगा जैसा कि अभी आप देखें मैंने एक skin shot लिया तो वो तुरंथ हमारी gallery के अंदर update हो गया तो यह वाली problem भी इस update को install करने के बाद fix हो चुकी है और दोस्तों अब बात करते हैं boot animation display के बारे में जी हां दोस्तो realme 3 pro के अंदर काफी सारे लोगों को boot animation display के अंदर भी काफी problem देखने को मिल रही थी तो finally दोस्तों इस update को install करने के बाद boot animation display की problem को भी fix कर दिया गया है और दोस्तों अब finally मैं आपको अपना view बताता हूँ इस update को आपको अपने phone के अंदर install करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको यही कहुँआ कि अगर आपको यह update मिल चुकआ है आपके realme 3 pro के अंदर तो आप इस update को तुरंट अपने phone के अंदर install कर लीजे क्योंकि यहाँ पहले से बहुत ज़्यादा बहतर performance देखने को मिल रही है और काफी सारे improvement भी हमें देखने को मिले हैं इस update को install करने के बाद तो खेर दोसो आज के इस वीडियो मैंने आपको realme 3 pro के अंदर जो नया update आया था उसके बारे में मैंने full details में आपको बताया और दोसो मैंने आपको यह भी बताया कि realme 3 pro के अंदर हमें क्या improvement देखने को मिले हैं और हमें क्या का अभी improvement की ज़रुवत है तो खेर दोसो फलाल इस वीडियो मैं सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मिद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को like कीज़े शेयर कीज़े और साथी साथ चैनलों को सबस्क्राइब करना बिल्कूल ना भूले है तो चलिए फलाल इस वीडियो को finish करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मज़ेदार वीडियो के साथ